नमस्कार दर्शकों, मैं हूं मोहिनी। स्वागत है आप सभी का हमारे विशेष कार्यक्रम जिसका नाम है स्वस्थ विचार। आयुर्वेद्यति बोध्यति इति आयुर्वेदा, अर्थात जो शास्त्र यानी कि विज्ञान जो आयु यानी कि जीवन का हमें संपूर्ण ज्ञान कराता है उसे हम आयुर्वेद कहते हैं। और इसे कैसे समझा जा सकता है और क्या हम इस विज्ञान के माध्यम से पूरे स्वस्थ हो सकते हैं, ये सारी जानकारी हम आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से पहुंचाते हैं। और इसमें हर बार हमारा साथ देते हैं गायत्री सिद्ध पंडित लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो आइए दर्शकों, गुरु जी का स्वागत करते हैं और कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। गुरु जी, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। नमस्कार। दर्शकों, अगर आप भी इस ज्ञान को प्राप्त करना चाहते हैं या फिर आप किसी भी बड़ी बीमारी से पीड़ित हैं, लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पे नंबर चलाया जा रहा है, उस पे आप हमें बेझिझक होकर कॉल कर सकते हैं और जान सकते हैं अपनी बीमारी का इलाज, और ये भी जान सकते हैं कैसे इस बीमारी को हम आयुर्वेद के माध्यम से ठीक कर सकते हैं। गुरुजी, आपसे आज मैं जानना चाहूँगी एक ऐसी बीमारी के बारे में जिसमें दिन जब ढलता है तो हमें दिखना बंद हो जाता है। उस बीमारी का नाम है रतौंधी। आखिरकार ये बीमारी क्यों हो जाती है?
देखिए बेटा, जब हमारे खून के अंदर विटामिन ए की कमी पड़ जाती है तो बीमारी दिन दुगने रातें चौगुनी बढ़ती है। <clears throat> विटामिन ए जो है ये सबसे ज़्यादा गाजर के अंदर, और जितने भी कंदमूल हैं इनसे इसमें चार गुना फालतू है। रतौंधी की बीमारी है, आंखों की रोशनी कम है, आंखों में चश्मा लगा है, उसको चाहिए कि जब तक आपको गाजर मिल रही है तीन गिलास रोज़ गाजर का जूस पिएं। परंतु उसका तरीका पीने का, एक गिलास गाजर का जूस निकाल के उसको हल्का गर्म करें, नीचे उतार के उसमें एक चम्मच अदरक का रस, चार चम्मच शहद मिलाएं। अब इसको पीने में पूरा आधे घंटे का समय लगाना है। दूसरी खुराक इसी प्रकार आप बारह बजे लें, तीसरी खुराक चार बजे लें। एक महीने में आपके चश्मा लगा है तो चश्मे का नंबर एक पॉइंट पूरा घटेगा। और यदि आपको रात को दिखाई नहीं पड़ता, जिसको हम रतौंधा बोलते हैं, तो उसमें दिखाई देना शुरू हो जाता है। जब हमारे शरीर में विटामिन ए की कमी पड़ती है तो हमारे पर्दे के आगे एक किस्म का, जैसे सर्दियों में धुंध पड़ती है, ऐसे नज़ले का जाला आ जाता है। उस जाले से पर्दे के ऊपर फॉक्स पूरा नहीं जाता, फिर जाके हमारी आंखों की रोशनी दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन कम होती है और रात को उस धुंध को और तेज़ी से बढ़ती है तो रात को बिल्कुल चांदना नहीं दिखाई पड़ता, अंधेरा अंधेरा दिखाई पड़ता है। गाजर का जूस एक गिलास सुबह, एक दोपहर, एक शाम को यदि आप पी रहे हैं तो आपका रतौंधिया जो है पंद्रह दिन में ही समाप्त हो जाएगा। पंद्रह दिन में जैसे दिन में आप देखते हैं ऐसे रात को भी देखेंगे। <clears throat> मैंने अपने नाड़ी परीक्षण में और अपने दवाइयों के द्वारा कम से कम 1980 से लेके आज तक डेढ़ से दो लाख रतौंधिए के मरीजों को ठीक किया है। इसमें एक तो है ये गाजर, दूसरे नंबर पर है टमाटर। टमाटर का सूप निकालना, इसका जूस, सूप नहीं बनाना, जूस निकालना है। जूस निकाल करके एक एक दो दो बूंद तो आंख में डालनी है दिन में तीन बार, और एक एक कप तीन बार जूस का पीना है। परंतु एक कप पीने में आपको आधे घंटे का समय चाहिए। चाहे आप गाजर का जूस पिएं चाहे टमाटर का जूस पिएं। टमाटर का जूस तो आंखों में भी डालना है, परंतु जो गाजर का जूस है इसको आंखों में डालना है, सिर्फ पीना पीना है। टमाटर का पीना भी और आंखों में भी डालना है। तो पंद्रह दिन में रतौंधिया बिल्कुल साफ हो जाता है, जैसे दिन में दिखाई पड़ता है ऐसे रात को भी दिखाई पड़ता है। आज मुझे इस बात की खुशी है कि जिन रोगियों ने टीवी के माध्यम से गाजर का, टमाटर का और मूली का सीरियल ध्यानपूर्वक सुना है और उसके अनुसार उसके प्रयोग लिखे हैं, आज उनका जब फ़ोन आता है तो एक ही बात कहते हैं कि स्वामी जी, आपने जो मोती बखेरे थे हमने इकट्ठे कर लिए हैं, उन मोतियों से हमें इतना लाभ हो रहा है कि हमें डॉक्टर और मिलने वाले सब कहते हैं हकीम जी अब हमें ये तकलीफ़ है, हमें इसका उपचार बताएं। और जब हम उन्हें बताते हैं कि भैया आपकी सब खान पान की चीज़ों में है, इससे कोई हमें दुकानों से लाने की ज़रूरत नहीं है। जिसके पास ज़मीन हो तो अपने खेतों में तैयार कर लेता है, जिसके पास ज़मीन नहीं है वो इन चीज़ों को गमले में भी तैयार कर सकता है। गाजर और मूली, टमाटर, ये तीन कंदमूल फल ऐसे हैं जिनको आप गमलों में भी तैयार कर सकते हैं और ज़मीन पर भी तैयार कर सकते हैं। यदि आपके पास बारह इंची का गमला है तो इसमें आप छः गाजरें उगा सकते हैं गमले में।
और बारह इंची का गमला है तो उसमें टमाटर का तो एक ही पेड़ लगेगा। और मूली के आप उसमें छः पेड़ उगा सकते हैं। परंतु इसमें एक बात का ध्यान रखना कि गमले में जो आपने कोई भी चीज़ उगानी है उसमें दोमट मिट्टी और गोबर की खाद होनी चाहिए, यूरिया खाद नहीं डालनी। बल्कि यूरिया खाद की जहाँ से सब्जियाँ मिलती हैं, दालें मिलती हैं, अन्न मिलते हैं, उससे यदि आप थोड़े दूर हो जाएं और गोबर खाद वाली को खाएं तो आपके आधे रोग तो ऐसे ख़त्म हो जाएंगे। आज जो हम रोगों से दिन प्रतिदिन जूझते जा रहे हैं, इसका मेन कारण है यूरिया खाद, चीनी, आर्टिफिशियल खाना, छना हुआ आटा, धुली हुई दालें और छिली हुई सब्जियाँ। इनमें जो सोडियम, नमक, फास्फोरस और मैग्नीशियम है, ये होता है छिलके के नीचे। जब छिलका उतारते हैं तो वो निकल जाता है और निकलने के बाद जो हम खाते हैं वो सिर्फ एक किस्म का कचरा खाते हैं, उसमें कोई उसका लाभ नहीं है पूरा, सिर्फ पेट भरने के लिए है। और इसी से आपको कब्ज, गैस, हार्ट अटैक, बीपी, बवासीर, गठिया और सांस का रोग पैदा हो रहा है। यदि आप नरम छिलके वाली सब्जियां छिलके के साथ खाते हैं, दालें छिलके के साथ खाते हैं, जिस भी किसी अनाज को आप खाते हैं उसके उसके छिलके के साथ खाते हैं, तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि हॉस्पिटल, नर्सिंग होम, डॉक्टर, नर्सें मिलेंगी, परंतु रोगी नहीं मिलेगा। क्योंकि जितने भी रोग हैं ये आप सब पाचन शक्ति से संबंधित हैं। जब जब आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर होगी आपको रोगों के अंदर भरमार लगेगी। यदि आपकी पाचन शक्ति ठीक है तो आपको कोई रोग नहीं है। आज पूरे संसार के अंदर ब्रेड, बिस्कुट, परांठा, नमकीन, तली हुई चीज़ें, ये उनका ब्रेकफास्ट होता है और यही हमें गड्ढे में डालता जा रहा है, यानी यही हमें बीमारियां देता जा रहा है। मेरा किसी से चिकनाहट खाने से कोई नफरत नहीं है। यदि आपने परांठा खाना है तो उसका तरीका है कि सूखे आटे के अंदर आप घी मिला लें, फिर उसके बाद उसका आटे को गूंद करके आप रोटी बनाते हैं, परांठा बनाते हैं, तो उसमें तवे के ऊपर फालतू घी लगाने की ज़रूरत नहीं है, वही आपका सारा काम करेगा, इससे नुकसान कोई नहीं है। अब अनाज, यदि गोबर की खाद से अनाज उगाया गया, सब्जियां उगाई गई हैं, फल उगाए गए हैं, आप जितने मर्जी खाएं आपको कोई नुकसान नहीं करेगा। परंतु ये यूरिया खाद से फसलें उगाई गई हैं, चाहे सब्जियां हैं, चाहे दालें हैं, चाहे अनाज है, इसकी रोटी बनने के बाद ठंडी होकर दोबारा गर्म करके खाते तो वे नुकसान करेगी। आज हमें जो कैंसर फैलता जा रहा है, किडनी खराब होती जाए, सोराइसिस ज़्यादा तेज़ी से फैलता जा रहा है। इसका मूल कारण है आपका यूरिया खाद। दूसरे नंबर पे है चीनी, तीसरे पे आपकी चाय और कॉफ़ी, फिर आगे आर्टिफिशियल खाने, कोई लिफाफों में नमकीन बन के आ रहे हैं, कोई किसी किस्म के, कोई किसी किस्म के, ये सब रोग की जड़ें हैं।
जी गुरुजी, यहाँ पर रोकना चाहूँगी, एक दर्शक हमारे साथ फिर से जुड़ गए हैं, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो।
हाँ हाँ हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रही हैं?
हम उत्तराखंड से बात कर रहे हैं।
जी बताइए, क्या जानना चाहती हैं गुरुजी से?
गुरु जी से जानना चाहते हैं मुझे सुबह उठकर शरीर बड़ा कमज़ोर सा महसूस होता है और क्या कहते हैं हल्की बदन में ठंड सी लगती है।
जी जी गुरुजी।
देखिए, जब लीवर की पाचन शक्ति कमज़ोर हो जाती है और खाया पिया पूरा पचता नहीं है, पैंकरी पूरी इंसुलिन नहीं बनाती, पेट पूरा साफ नहीं होता, तो नज़ले की मात्रा बढ़ जाती है। जैसे नज़ले की मात्रा बढ़ती है, ठंडी हवा चली, शरीर अकड़ेगा, कमजोरी आएगी, खून पूरा नहीं बनता। यदि शरीर में खून पूरा तो हमें ठंड नहीं लगती। जितना शरीर में खून की कमी होगी उतनी हमें ठंड ज़्यादा सताएगी। <clears throat> औरत का खून हमेशा चौदह पॉइंट रहता है, मर्द का सोलह रहता है, और जो योग करने वाले हैं उनका सोलह के बजाय सत्रह, साढ़े सत्रह, अठारह के बीच में जाता है। औरत जो योग करती है उसका ही पंद्रह और सोलह के बीच में जाता है, उसका चौदह नहीं रहता है, तो हमें कोई रोग नहीं है। <clears throat> परंतु जब सोलह के बजाय आता है दस और बारह और चौदह के बजाय आता है सात और आठ, तो इसमें कमजोरी भी होती है और गुस्सा भी बहुत आता है। इसमें पेट कभी भी पूरा साफ नहीं होता। सुबह उठ के यदि आप पानी पीते हैं, चाहे गर्म पिएं चाहे ठंडा पिएं, वो और भी ज़्यादा नुकसान करता है। इससे सबसे अच्छा यह है कि आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण के बाद जो मैं आपको दवाइयाँ दूंगा, जो परहेज बताएंगे वो करेंगे तो पंद्रह दिन में आपका रोग समाप्त हो जाएगा और आप उस नियम को अपनाएंगे तो आगे आपको कभी भी ऐसी शिकायत नहीं करनी।
बिल्कुल दर्शकों, तो गुरुजी ने बता दिया है कैसे आप इस बीमारी को दूर कर सकते हैं और किस प्रकार, किस उपचार के माध्यम से इस बीमारी को आप दूर कर सकते हैं। अगर आप इस उपचार को करते हैं तो आप देखेंगे किस प्रकार सारी बीमारियां आपसे दूर हो जाएंगी। अगर आप नाड़ी परीक्षण कराना चाहते हैं तो वीरवार से लेकर मंगलवार के बीच में आप आश्रम में आ सकते हैं। गुरुजी आपका नाड़ी परीक्षण करेंगे और वो खुद बताएंगे किस प्रकार आपकी सारी बीमारियाँ आपके शरीर में आ चुकी हैं और किस प्रकार ये बीमारियों को आप दूर कर सकते हैं। पूरी जानकारी दी जाएगी और निश्चित ही आप स्वस्थ हो जाएंगे। और भी जानकारी लगातार इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप बता रहे थे किस प्रकार रतौंध की समस्या को हम आयुर्वेद के माध्यम से दूर कर सकते हैं। अब मैं आपसे जानना चाहूंगी, कुछ लोग इसका ऑपरेशन भी करा लेते हैं लेकिन उसके परिणाम विपरीत आते हैं, वो बेकार ही हो जाता है, ऑपरेशन का कोई फायदा नहीं होता। इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए बेटा, मोतियाबिंद का ऑपरेशन हो जाता है। यदि मोतियाबिंद सफ़ेद है तो उसमें तो पूरी लाइट आती है और काला मोतियाबिंद बना है तो उसमें लाइट भी नहीं आती। ऑपरेशन एक हमारा आखिरी हथियार है। मेडिकल साइंस ने ऐसे तरक्की तो बहुत की है, परंतु पूरी सफलता नहीं मिली है। आयुर्वेद में पूरी सफलता है, किसी भी अंग का ऑपरेशन नहीं करना पड़ता। बिना ऑपरेशन के हम सारे रोगों को काटते हैं और सिर्फ खान पान की चीज़ों से काटते हैं। इसमें जड़ी बूटियाँ भी हम बहुत कम प्रयोग में लाते हैं। एक गाजर, दूसरा टमाटर, ये तो आँखों की ज्योति के लिए, रतौंधे के लिए रामबाण है, परंतु इसके द्वारा और भी जड़ी बूटियाँ हैं। पीपल का पेड़ है, सिरस का पेड़ है, अर्जुन का पेड़ है, नीम का पेड़, ढाक का पेड़ है, आग का पेड़ है, देसी किक्कर का पेड़ है। इनसे भी हम आँखों की ज्योति बढ़ाने की अलग अलग दवाइयाँ बनाते हैं, परंतु उसमें हमें काला सुरमा ले करके उसके द्वारा दवाई बनाई जाती है। जब उसका सीरियल चलेगा तो मैं आपको समझाऊंगा।
जी गुरुजी, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी और बताया किन किन जड़ी बूटियों के माध्यम से आप आंखों की समस्या को दूर कर सकते हैं। फिलहाल एक दर्शक तेलंगाना से हमारे साथ जुड़ गए हैं, आइए उनसे बात कर लेते हैं। हेलो
हेलो
हेलो जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
जी, तेलंगाना से बात कर रहे हैं।
जी बताइए, क्या जानना चाहते हैं गुरुजी से, क्या समस्या है आपकी?
ये घुटनों का दर्द है मैडम, ये गर्दन पे जो नस रहता है ना, ये दर्द है।
जी जी गुरुजी, घुटनों पे और गर्दन पे दर्द है।
देखिए, जब हम खड़े खड़े खाते हैं और पीते हैं, इसका असर घुटनों पे तो बहुत ज़्यादा पड़ता है, गर्दन में पड़ता है। जब पेट पूरा साफ नहीं होता, गैस जाके रुकती है तो गर्दन भी इसमें अकड़ जाता है। इसका उपचार आप टीवी के माध्यम से नहीं करवा सकते हैं। इसके लिए आपको बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आना पड़ेगा। जिस दिन आना है उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण के बाद जो दवाइयाँ खाने की हैं, पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में नाक में डालने की दवाई है, उस दवाई के लेने के बाद आपको कम से कम पंद्रह से बीस परसेंट आराम उसी दिन मिल जाएगा जिस दिन आप आश्रम में आओगे।
बिल्कुल आराम आपको बिल्कुल मिल जाएगा। गुरुजी ने जो भी जानकारी दी है, मैं आशा करती हूँ आपने वो जानकारी नोट कर ली होगी। उसका उपचार आप अपने घर पे करेंगे और आप देखेंगे किस प्रकार आप स्वस्थ हो जाते हैं। गुरुजी आप बता रहे थे किन किन जड़ी बूटियों के माध्यम से हम रतौंध का रोग दूर कर सकते हैं।
देखिए बेटा, इसमें सबसे जो पावरफुल है वो है आँख।
आक भी दो किस्म के, एक सफ़ेद आक है, उसका फूल मोतिये जैसा सफ़ेद होता है और इसका पेड़ छः फुट से लेकर पंद्रह फुट तक ऊंचा भी होता है। और इसके दूध को रुई के अंदर बत्ती बना के भिगोया जाता है, फिर बत्ती को सुखा लिया जाता है छाया में, सात बार भिगोना, सात बार सुखाना। उसके बाद इस बत्ती को गाय के घी में दीपक जलाना है और उसके ऊपर मिट्टी का बर्तन टूटा हुआ जो घड़ा होता है, इसका नीचे का ऐसा छोटा सा छेद करके उसके ऊपर ढक के रखना है। जब वो दीवा जलेगा तो उसकी जो जलने के बाद अंदर से गैस निकलेगी काले रंग की, वो इस बर्तन के पैंदे में वो जम जाएगी। इस भस्म को इकट्ठा करके, राख को इकट्ठा करके आप डिबिया में रखेंगे और जैसे काजल लगाते हैं ऐसे आपने आंखों पे लगानी है। तो इसके लगाने से चश्मा उतर जाता है और रतौंधिया ख़त्म हो जाता है। और सबसे बड़ा फ़ायदा इसका यह है कि आँखों में किसी किस्म का छुआछूत का रोग नहीं होता।
अगर आप नाड़ी परीक्षण कराने के इच्छुक हैं तो वीरवार से लेकर मंगलवार के बीच में आश्रम में आइए, गुरुजी आपका नाड़ी परीक्षण करेंगे, वो खुद बताएंगे क्या-क्या बीमारियां आपके शरीर में प्रवेश कर चुकी हैं और कैसे उन बीमारियों का निवारण आयुर्वेद के माध्यम से और एक्यूप्रेशर के माध्यम से हो सकता है। अगर आप कोई भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, बेझिझक टीवी स्क्रीन पर जो नंबर चलाया जा रहा है उस पर हमें कॉल कर सकते हैं। गुरुजी, अब आपसे जानना चाहूँगी कैसे हम योग के माध्यम से रतौंध की समस्या दूर कर सकते हैं?
रतौंध में जब हम कपाल बाटी करते हैं तो आंगुली, तर्जनी और मध्यम आंगुली के बीच का ये पॉइंट ऐसे दबाया जाता है, ऐसे, और आंखें हमेशा बंद रहती हैं, दोनों हाथों का दबाया जाता है।
जी,
तो इससे आंखों के चश्मे का नंबर घटता है, आंखों की रोशनी बढ़ती है और रतौंधी में इसमें फ़र्क पड़ता है। परंतु जितना गाजर के रस से पड़ता है इतना किसी चीज़ से नहीं पड़ता। गाजर आपको अक्टूबर महीने, सितंबर के लास्ट से अक्टूबर से लेके और मार्च का आखिर अप्रैल के पहले हफ्ते तक मिलती रहती है। ये तो आपको हर जगह मिलेगी जहाँ सर्दी है। गर्मियों में आपको पहाड़ों में मिलेगी, नीचे नहीं मिलेगी। परंतु सर्दियों में आपको छोटी गाजरें लेके और उनको धागे में परो करके जैसे माला होती है ऐसे माला बना के छाया में सुखा लेनी चाहिए।
सुखा करके जब अच्छी तरह सूख जाए तो उनको संभाल के रखना चाहिए। इसमें से करीब 50 ग्राम सूखी गाजरें कूट करके पाउडर बना लें इसका। इस पाउडर को भी यदि आप दूध में उबाल के पीते हैं तो जो आपकी ताज़ी गाजरों के रस का गुण है वही इसमें आ जाता है। तो ये कमजोरी को भगाने के लिए, आँखों की ज्योति को बढ़ाने के लिए और मानसिक शक्ति को नॉर्मल रखने के लिए एक किस्म का रामबाण है।
गुरुजी यहाँ पे आपका रोकना चाहूँगी, आगे आपसे जानकारी लेते रहेंगे। फिलहाल एक दर्शक हमारे साथ बहुत देर से जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं?
रामकुमार नाम है जी मेरा।
जी बताइए, क्या जानना चाहते हैं गुरुजी से?
ये दिल्ली है जी हमारा, दो साल हो गए जी।
ये रोग होते हैं हमारे गलत खान पान से। इनका मैं टीवी के माध्यम से आपको कोई उपचार बताता हूँ तो मुझे उसका आधे घंटे का समय चाहिए, इतना समय टीवी पे नहीं मिलता है। आप ऐसा करें, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेके मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण के बाद जो आपको दवाइयाँ दूंगा, यदि आप परहेज करते हैं उन दवाइयों को खाते हैं तो उसी दिन आपको कम से कम दस से पंद्रह परसेंट आपके रोग में कमी आ जाएगी। पंद्रह दिन की दवाई से आपको पचास से साठ परसेंट कमी आएगी। एक महीने में आपका रोग बिल्कुल समाप्त हो जाएगा यदि आप परहेज करते हैं तो।
बिल्कुल, मैं हर बार आपको बोलती हूँ कि परहेज करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप किसी भी प्रकार की कोई भी दवाई का सेवन करते हैं तो आप अगर परहेज नहीं करते हैं, कोई भी दवाई आपके शरीर में नहीं लगेगी और बहुत सारी बीमारियां आपके शरीर में प्रवेश कर जाएंगी। और आपको बस यही कहना चाहूँगी कि नाड़ी परीक्षण एक ऐसी पद्धति है, सिर्फ एक ऐसी ही पद्धति नाड़ी परीक्षण है जिसके माध्यम से आपके सारे रोग का सटीक पता लगाया जा सकता है। अगर आप नाड़ी परीक्षण कराने के इच्छुक हैं तो वीरवार से लेकर मंगलवार के बीच में आप स्वस्थ विचार आश्रम में आ सकते हैं। गुरुजी आपका नाड़ी परीक्षण करेंगे, वो खुद बताएंगे क्या कुछ रोग जो कि आपके शरीर में है और कैसे इन सारे रोग का निवारण संभव हो सकता है। फिलहाल एक दर्शक और हमारे साथ जुड़ गए हैं, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो
जी, मैं जुहैर बोल रहा हूँ बरेली से। मेरे उंगली के अंदर एक दाना निकला था, इसको मैंने डॉक्टर ने दिखाया तो उसने उसमें चीरा लगा दिया था। तो तीन महीने हो गए, उसका जख्म सही नहीं हो रहा है।
जी।
इस बारे में थोड़ा जानना चाहता हूँ गुरु जी।
जी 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 गुरुजी।
देखिए, मेडिकल साइंस में किसी रोग की दवाई पूरे संसार में है नहीं, चाहे चीरा लगाएं चाहे दवाइयाँ खिलाएं, जो मर्जी करें।
आप ऐसा करें, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आएँ। जिस दिन आएंगे उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें और सुबह नौ से दस के अंदर यहाँ आके नामकरण कराएं। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूँगा और उसके बाद इसमें हाथ में पट्टी की जाएगी, खाने की दवाइयाँ दी जाएंगी। ये जख्म आपका चाहे कितना भी पुराने से पुराना, कितने भी साल आए हो गए, एक महीने में जख्म हमेशा के लिए बिल्कुल समाप्त हो जाएगा।
बिल्कुल आराम आपको बिल्कुल मिल जाएगा। गुरुजी ने उपचार आपको बता दिया है, उसका पालन करिए और देखिए किस प्रकार आपकी सारी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। दर्शकों, अगर आप किसी भी बड़ी बीमारी से पीड़ित हैं, आप हमें बेझिझक होकर कॉल कर सकते हैं। लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पे नंबर चलाया जा रहा है। फिलहाल एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो,
हाँ हेलो।
हाँ जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका।
हाँ।
नाम बताइए और कहाँ से बात कर रही हैं?
हम हम पिंकी बोल रहे हैं झारखंड से।
जी कीर्ति जी बताइए, क्या जानना चाहती हैं गुरुजी से?
हम मेरा ना सीरम क्रिएटिनिन टू पॉइंट फोर हो गया है और यूरिक एसिड जो है सिक्स पॉइंट फोर है, उसका कुछ उपाय बताएंगे?
जी। जी गुरुजी, किडनी की समस्या है।
देखो, यदि आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे पास लाते हैं तो जिस दिन लाएंगे उसी दिन इसकी किडनी में कम से कम पंद्रह से बीस परसेंट परिवर्तन आ जाएगा और यही किडनी दोबारा नए सिरे से ठीक हो जाएंगी। किडनी को बदलने की या कोई बाहर की दवाई खाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पूरे संसार में मेडिकल साइंस में तो किडनी का इलाज क्या किसी भी रोग का इलाज नहीं है, वहाँ तो सिर्फ बिजनेस है। आयुर्वेद में भी हर एक को किडनी के इलाज की दवाइयों का पता नहीं है, मन गढ़न तरीके से करा के बीमारी बढ़ाते हैं। परंतु यहाँ पे स्वस्थ विचार में एक नियम है कि जब तक नाड़ी परीक्षण नहीं करेंगे रोगी को कुछ नहीं बताएंगे कि आपने क्या करना क्या नहीं करना है। नाड़ी परीक्षण के बाद हम खुद बोलते हैं कि आपको बीमारी है, रोगी से पूछ के यहाँ इलाज नहीं किया जाता। यदि ईमानदारी से दवाई खाते हैं, परहेज करते हैं, तो डेढ़ दो महीने में किडनी पूर्ण रूप से वही काम करेगी जो पहले काम कर रही थी।
बिल्कुल आराम आपको मिल जाएगा। गुरुजी ने आपको उपचार बता दिया है, उसका पालन करते रहिए और देखिए किस प्रकार आप स्वस्थ हो जाते हैं। गुरुजी, आपने इतनी अच्छी जानकारी दी, आज का विशेष उपचार इतना अच्छा बताया और हमारे दर्शकों का इतना अच्छा मार्गदर्शन दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। तो दर्शकों, आपको जाते जाते यही बोलना चाहूँगी कि आयुर्वेद एक जीवन जीने की कला सिखाता है। अगर आप आयुर्वेद के द्वारा चलते हैं तो बिल्कुल आप अपनी ज़िंदगी में हमेशा स्वस्थ बने रह सकते हैं। तो दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।